हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे NCERT/MATH/CLASS/12TH/CHAPTER-7 integrals. Exercise 7.11 का क्वेश्चन नंबर 11 करेंगे। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 क्या है। माइनस पाई अपॉन टू से पाई अपॉन टू हमको लिमिट दी है और साइन स्क्वायर डी एक्स का हमें ना इंटीग्रेशन करना है। तो इसमें प्रॉपर्टी यूज होगी, कौन सी प्रॉपर्टी होगी आइए देखते हैं। देखो एक प्रॉपर्टी मैंने आपको लिखवाई है, minus a to a f of x d x. बच्चों ये प्रॉपर्टी क्या कहती है, सुनो मेरी बात, ये कहती है two time two time zero to a f x d x. इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में ना f is an even number, sorry even function. इस कंडीशन में एफ हमारा होता है इवन इवन फंक्शन, और इसमें एक कंडीशन और आती है जीरो। तो जब जीरो आएगा, इसमें जो मेरा f of x d x है, इसमें जो मेरा एफ है वो क्या होगा, odd function. F is an odd function. तो सबसे पहले मुझे ये पता करना है अपने क्वेश्चन में जो हमारा क्वेश्चन है वो इवन फंक्शन है या फिर ओड फंक्शन है। तो आइए चेक करते हैं, ध्यान से देखना। Minus a to a limit f x d x की ये प्रॉपर्टी है जो मैंने यहाँ पे शो करी है। तो पहले मैं चेक कर लूँ इवन है या फिर ओड है। तो मेरा एफ ऑफ एक्स क्या है, साइन स्क्वायर एक्स, यहाँ पे एक्स भी आएगा, ठीक है, ये एक्स भी आएगा, sine square x d x है ये। तो एफ ऑफ एक्स ये है साइन स्क्वायर एक्स। देखो इस वाले स्क्वायर को हम क्या कर सकते हैं, इसे होल स्क्वायर लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे हम इसको, होल स्क्वायर। अब हमें ये चेक करना है कि ये इवन है या ओड है। तो पहले हमें इवन ओड के केस पता होने चाहिए। देखो इवन केस में क्या होता है, ये वाला इवन है, इसमें मेरा फंक्शन ऑफ माइनस एक्स जो है वो होता है प्लस का एफ एक्स, इस तरीके से। अगर ओड हुआ तो ओड में f of x minus x जो है वो क्या हो जाएगा, माइनस का एफ एक्स। इन दोनों में से देखना है कौन सी कंडीशन बनेगी। चलो इसे ट्राई करते हैं अब हम। तो सबसे पहले हम ये एफ माइनस एक्स लेकर चलेंगे अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी, ठीक है। देखो जैसे मैंने यहाँ माइनस लगाया एक्स के आगे, ऐसे इस वाले एक्स के आगे भी क्या लगाएंगे, माइनस, ये लो लगा दिया ना। और ये क्या है, स्क्वायर। आपने एक क्वेश्चन पढ़ा होगा, एक फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा कि साइन माइनस थीटा क्या होता है, साइन माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा। अब देखो ये माइनस क्या है, स्क्वायर है, ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और प्लस हो जाएगा तो हट जाएगा, यानी फाइनली मेरे पास क्या आ गया, साइन स्क्वायर एक्स आ गया, साइन स्क्वायर एक्स आ गया। अब देखो साइन स्क्वायर एक्स मेरा क्या था, ये रहा एफ एक्स था ना, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ f minus x is equal to f x. अब यहाँ से हमें पता चला इवन है या ओड है। आ जाओ देखो ये हमारा इवन है, इवन है ना भाई, एफ माइनस एक्स मेरा क्या है, एफ एक्स है, एफ ऑफ एक्स, देखो ये रहा, यही नहीं बन गया। तो जब ये वाला कंडीशन बनेगी इवन वाली तब मैं ये यूज़ करूँगा, ठीक है। फिर से हमने एक बार अपना यहाँ पे क्वेश्चन लिखा, इस तरफ देखना, माइनस पाई अपॉन टू से pi upon two sine square x d x is equal to, ये वाली प्रॉपर्टी हम यूज़ करेंगे, टू टाइम जीरो टू ए और क्या हो जाएगा ये एफ एक्स डी एक्स।
टू टाइम ज़ीरो टू देखो, अब यहाँ पे क्या है? ए है, और ए मेरा यहाँ पे क्या है? पाई अपॉन टू, ठीक है? तो पाई अपॉन टू यूज़ करूँगा मैं ए की प्लेस पर। और ये एफ़ एक्स क्या है मेरा function sine square x d x. यहाँ पे देखो ध्यान से ये रहा। भैया एफ़ एक्स मेरा क्या है? F x sine square x. तो मैंने वहाँ वैल्यू पुट कर दी। अब देखना ध्यान से आप, इसको ना इक्वेशन फ़र्स्ट मान लो। अब यहाँ मैं प्रॉपर्टी थर्ड यूज़ करूँगा। मैंने क्या, जब भी ज़ीरो से कोई भी लिमिट स्टार्ट होगी प्रॉपर्टी थर्ड यूज़ होगी। प्रॉपर्टी थर्ड क्या कहती है? ज़ीरो टू ए लिमिट होती है, f of x d x होता है। प्रॉपर्टी थर्ड क्या आती है बच्चों? देखो ए में से ना ये वाला एक्स माइनस कर दो, ए में से ये वाला एक्स हम क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे। ये लो भाई हमने यहाँ पे कर दिया इसको माइनस। इसी चीज़ को मैं अपने क्वेश्चन में अप्लाई करूँगा। Two time zero to a यानी पाई अपॉन टू, हमारा ए का वर्क कौन कर रहा है? पाई अपॉन टू कर रहा है। तो जैसे यहाँ पे एक्स मेरा ए माइनस एक्स हो गया था, ऐसे यहाँ पर ये जो मेरा ए है ये क्या हो जाएगा? Pi upon two minus x, और ये क्या हो गया? डी एक्स हो गया। जो ए है ना वो पाई अपॉन टू है, पाई अपॉन टू का वर्क कर रहा है, तो pi upon two minus x हो गया। Two time zero to a यानी zero to pi upon two sine, देखो sine square sine ninety minus theta क्या होता है? कोस थीटा, क्या होगा? कोस थीटा। तो ये क्या बन जाएगा? कोस स्क्वायर एक्स। भाई थीटा का हम यहाँ पे एक्स कर रहा है ना, ये बन गई इक्वेशन टू। इक्वेशन फ़र्स्ट ये रही, सेकंड ये रही, क्या करेंगे इनको ऐड कर देंगे। देखो जब हम इसे ऐड करेंगे तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको adding equation first and second. First वाली इक्वेशन ये रही, ठीक है, इसको आई के इक्वल लिखो और ये भी आई के इक्वल चलेगा। पूरा जो हमारा क्वेश्चन है ना वो पूरा आई के इक्वल चलेगा, इस बात को याद रखना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे भी आई है, यहाँ पे भी आई है, आई आई कितना हो जाएगा? टू आई जब ऐड करोगे। अब यहाँ देखना two time zero to pi upon two d x यहाँ पर भी है, two time zero to pi upon two d x यहाँ पर भी है, तो ये कॉमन आ जाएगा जब ऐड करोगे। तो इसको मैं लिखूंगा वन टाइम यानी zero to pi upon two और ये हो गया टू टाइम, ठीक है। इन दोनों को ऐड कर दो, बस ये एंड चल रहा है इस क्वेश्चन का, sine square x plus cos square x और ये क्या हो गया? डी एक्स। आप सभी जानते हो कि इसकी वैल्यू क्या होती है, sine square x plus cos square x की वैल्यू क्या होगी? वन होगी, ठीक है, वन डी एक्स हो गया। थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस कम है तो इस वाले बॉक्स में देखना हो। देखो two I is equal to, भाई ये वाला वन आप बाहर लोगे तो टू से मल्टीप्लाई होगा टू ही बनेगा, ठीक है। तो फाइनली हमारे पास आएगा क्या? Zero to pi upon two, ये वन आप बाहर ले चुके हो और ये खाली डी एक्स बचा। और आप सभी जानते हो डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? एक्स होता है, होता है ना भाई। डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो गया? एक्स हो गया, और जो लिमिट थी वो यहाँ पे आ गई zero to pi upon two. भाई ये सोल्व कर दो आप, इस टू से टू कैंसिल करो पहले तो, खाली आई बचाना हमारे पास। अब मैं लिमिट पुट कर रहा हूँ, देखो अपर लिमिट पहले पुट करते हैं तो पाई अपॉन टू आ जाएगा एक्स की जगह पे आ गया, माइनस का साइन लगाते हैं, फिर करते हैं लोअर लिमिट पुट यानी नीचे वाली लिमिट, तो क्या हो जाएगा? जीरो।
तो I is equal to pi upon two से ज़ीरो माइनस करोगे तो पाई अपॉन टू ही आएगा। तो आई की वैल्यू फाइनली हमारे पास क्या आ गई? Pi upon two. तो आपके बुक के अकॉर्डिंग इसका आंसर है पाई अपॉन टू। उम्मीद करूँगा आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसी तरह मैं और क्वेश्चन आपको कराने वाला हूँ। जो मेन यूज़ है ना, वो प्रॉपर्टी का यूज़ है। यहाँ दो प्रॉपर्टी यूज़ हुई हैं। एक तो ये मेन प्रॉपर्टी यूज़ हुई है, जिससे हमें इवन ओड के बारे में पता चला है। फिर यहाँ प्रॉपर्टी थर्ड यूज़ हुई है, जो इस एक्सरसाइज में काफ़ी क्वेश्चनों में यूज़ हुई है। अगर आपको प्रॉपर्टी याद है, तभी आप एग्जाम में इस क्वेश्चन को कर पाओगे। नोट कीजिए।